अंग्रेजी में एक कहावत है कि out of sight out of mind, मतलब अगर आपकी नजरों से कोई चीज दूर हो रही है तो आपके दिमाग से भी वो धीरे-धीरे खत्म हो जाएगी। अब मैं इन सारी बातों को क्यों कर रही हूँ, तो मैं Manish Kashyap के लिए इन सारी बातों को कर रही हूँ, क्योंकि आपने देखा है कि कुछ दिन पहले से Manish Kashyap की चर्चा काफी कम हो चुकी है। इसका जवाब ना आपके पास है ना मेरे पास है कि आखिर Manish Kashyap की चर्चा क्यों कम हो गई है, क्यों उनके फैन जो हैं वो ढीले पड़ गए हैं। इसके साथ ही कहीं ना कहीं कानाफूसी चल रही है कि Manish Kashyap जल्द ही दिवाली में जेल से बाहर नजर आएंगे, अपने घर वालों के साथ नजर आएंगे और लोगों के साथ दिवाली मनाते हुए नजर आएंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Manish Kashyap के केस का क्या अपडेट है और उनके साथ क्या हो रहा है। तो बात करते हैं हमारे अंतिम वीडियो जो हमने Manish Kashyap के लिए बनाए थे। आपने भी देखा होगा कि रोड पर Manish Kashyap के पोस्टर नजर आ रहे थे, जहां पर उनके दोस्त इस बात का प्रचार कर रहे थे कि भाई आप Manish Kashyap को भूलिए मत, भले ही वो जेल में है लेकिन अपने दिल से उसको मत निकालिए। जैसे ही रोड पर पोस्टर लगना शुरू हुआ, जो भी उनके प्रशंसक थे, जो भी उनके समर्थक थे, वो देख के रुक जाते थे, ठहर जाते थे और कहते थे कि दिल खुश हो गया देख के, क्योंकि दशहरे के टाइम में बड़े-बड़े होर्डिंग्स और बड़े-बड़े पोस्टर बड़े-बड़े दुकानों के लगते हैं, राजनेताओं के लगते हैं, अभिनेताओं के लगते हैं, लेकिन पहली बार किसी पत्रकार का फोटो इस तरीके से पोस्टर जो है वो रोड के किनारे लगा था। तो थोड़ा मैं उस पोस्टर को पढ़ के सुना देती हूँ कि क्या उस पर लिखा हुआ था। देखिए, इस पर लिखा हुआ है कि आप सभी भूल गए क्या अपने Manish Kashyap को, मैं जेल में हूं तो क्या हुआ, बस आप सभी अपने दिल से मत निकालिएगा। कहीं ना कहीं ये बहुत भावुक करने वाली चीज थी। जो भी उनके समर्थक हैं, जब ये चीजें देख रहे हैं, जब इन चीजों को पढ़ रहे हैं, तो उन्हें लग रहा है कि वाकई में Manish Kashyap को भूलना नहीं चाहिए, उनको याद करते रहना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर ऐसी नौबत क्यों आ गई कि Manish Kashyap के पोस्टर को इस तरीके से रोड पर लगाया जा रहा है और उस पर कुछ ऐसा लिखा जा रहा है। तो आइए थोड़ा पीछे चलते हैं, जब Manish Kashyap को सिविल कोर्ट में पेश कराने के लिए लाया जाता था। आप सबने देखा है कि जब जब Manish Kashyap की पेशी सिविल कोर्ट में होती थी, तब तब वो चर्चा का विषय बनते थे, तब तब मीडिया वाले वहां पहुंचते थे, उनसे बातचीत करते थे और उनसे जो कुछ भी बातचीत होती थी वो पब्लिश किया जाता था और आप लोगों तक उन बातों को पहुंचाया जाता था। लेकिन आपको पता है कि जब अंतिम पेशी में जिस तरीके से वो भड़क उठे थे और जिस तरीके से उन्होंने हाजत के बारे में बात कही थी और उसके बाद जिस तरीके से पुलिस वालों को सस्पेंड किया गया था और उसके बाद एक डिसीजन लिया गया कि Manish Kashyap को अब सशरीर पेशी कराने की जगह पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उनकी पेशी सिविल कोर्ट में कराई जाएगी। उसके बाद से ना ही उनसे कोई मिल पाया, ना ही उनको कोई देख पाया और तब से उनकी चर्चा जो है वो कम हो रही है क्योंकि Manish Kashyap दिखाई नहीं दे रहे हैं। आपको अब मैं याद दिला दूं कि मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा था out of sight out of mind.
क्योंकि Manish Kashyap सामने नहीं दिखाई दे रहे हैं, शायद इसीलिए उनकी चर्चा बंद हो गई है या फिर कम हो गई है। वीडियो की शुरुआत में मैंने ये भी कहा था कि कानाफूसी चल रही कि Manish Kashyap जल्द ही जेल से बाहर होंगे, तो आखिर ये कैसे हो रहा है या फिर क्या ऐसा केस में उनकी अपडेट आया है, वो मैं अब आपको बताती हूँ। जैसा आप सभी जानते हैं कि तमिलनाडु में Manish Kashyap के खिलाफ छह केसेस दर्ज किए गए थे, जिन सभी केसेस में उन्हें डिफॉल्ट बेल मिल गया है। अब आइए इस बात को समझते हैं कि डिफॉल्ट बेल किसको कहते हैं, क्या होता है। जैसा आप जानते हैं कि तमिलनाडु प्रशासन ने Manish Kashyap के खिलाफ छह केसेस दर्ज किए थे, लेकिन जब कोर्ट ने तमिलनाडु प्रशासन से साक्ष्य मांगा, प्रमाण मांगा, तो प्रशासन के पास ना साक्ष्य थे ना प्रमाण था कि वो ये दिखा पाए कि Manish Kashyap ने क्या गलती की है, जिसके कारण Manish Kashyap को डिफॉल्ट बेल मिला। मतलब अगर प्रशासन किसी के खिलाफ साक्ष्य या प्रमाण नहीं जुटा पाती है तो उस इंसान को डिफॉल्ट बेल मिल जाता है। यही हुआ है Manish Kashyap के साथ। अगर साफ शब्दों में बताया जाए तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि Manish Kashyap के खिलाफ छह केसेस तमिलनाडु प्रशासन ने दर्ज कराई थी। छह के छह केसेस में ना ही प्रशासन को साक्ष्य मिल पाया, ना ही प्रमाण मिल पाया। ये सीधे सीधे बात को दिखाता है कि उन्होंने फर्जी केस दर्ज किए थे या फिर छह के छह केस जो थे वो फर्जी थे। ये तो रही तमिलनाडु की बात। अब आते हैं बिहार के केसेस के ऊपर। जैसा आप जानते हैं कि Manish Kashyap पर ढेर सारे केसेस बिहार में दर्ज किए गए थे, लेकिन फिलहाल चार की चर्चा हो रही है, जिसमें Manish Kashyap को दो में बेल मिल चुका है और दो में बेल रिजेक्ट कर दिया गया है, जिसके लिए सभी इंतजार कर रहे हैं कि कब कोर्ट की छुट्टी खत्म होगी, कब कोर्ट खुलेगा और कब उनकी सुनवाई दोबारा से होगी। तो देखते हैं कि आगे दो केसेस में उन्हें क्या मिल पाता है, बेल मिल पाता है या नहीं मिल पाता है। जैसे Manish Kashyap को अभी तक सारे केसेस में राहत मिलती आया है, अब लगता है कि दो केसेस में भी उन्हें राहत मिल जाएगा और शायद इसीलिए ये कानाफूसी चल रही है कि Manish Kashyap जल्द ही जो है वो जेल से बाहर होंगे, अपने परिवार के साथ होंगे, अपने समर्थकों के साथ होंगे और नजर आएंगे आपको सबके सामने। इसके साथ ही रह गया एनएसए का बात, तो एनएसए पर भी बहुत जल्दी चर्चा होने वाली है, बहुत जल्दी सुनवाई होने वाली है। तब तक के लिए आगे देखते हैं क्या अपडेट आता है। अभी तक के लिए इतना ही। कैसा लगा आपको ये इन्फॉर्मेशन, क्या कहना चाहते हैं आप Manish Kashyap के बारे में, हमारे कमेंट में जाके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।